So hey guys welcome back to one new video दोस्तो 29th of June को सिनेमा घर के अंदर हियारा आडवानी और कार्तिकारियन की बेस्ट केमेश्ट्री वाली मुवी सत्य फ्रेम की कथा को रिलीज कर दी गई थी वहीं पर बात करें तो ये मुवी काफी बेतीन तरीके से box office collection के साथ सिनेमा घर के अंदर one week complete कर चुकी है और second week के अंदर भी entry कर चुकी है आज की वीडियो में बात करेंगे इस मुवी के total one week के collection के साथ साथ आज ये मुवी अपने दसवे दिन पर किस तरीके की collection करती हुई नजर आ रही है वीडियो सुरू करें उससे पहले आप सभी से एक चोटा सा request है अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं कि अपली चैनल को subscribe जरू कर दे ऐसे ही updated वीडियो आप सभी के लिए लेके आते रहते हैं तो चलिए दोस्ते वीडियो में आगे बढ़ते हुए बात करें तो सत्य प्रेम की कथा मुवी स्टार्टिंग के अंदर यानि की फर्स्ट विक के अंदर हमें काफी अच्छी खासी कलेक्शन करती हुई नजर आई थी जहाँ पर बात करें तो इस मुवी के अंदर बैतरीन इमोसंस बैतरीन लव रोमांस हो ही पर बात करें तो बैतरीन कॉमेडी के साथ ये मुवी ओडियंस को काफी बैतरीन तरीके से जबट जस तरीके से थीएटर्स के अंदर एंगेज करती हुई नजर आती उसी के साथ दोस्तों अगर बात करें तो सत्य प्रेम की कथा मुवी अपने टोटल आठ दिन में या फिर बात करें तो टोटल वन विक में 53.21 करोर की कलेक्शन करती हुई ओल इंडिया के अंदर नजर आई थी जहाँ पर बात करें तो कहीं कहीं ना कहीं बाइप और भारी देवा कम बजट में बनी हुई मुवी सत्य प्रेम की कथा मुवी को कहीं ना कहीं बीट करती हुई नजर आ रही है उसी के साथ दोस्तों बात करें तो यह मुवी अपने नवए दिन पर 2.77 करोर की कलेक्शन करती हुई नजर आती और वहीं 59.48 करोर की बॉक्स अफिस कलेक्शन करते हुए सुपर हीट होती हुई नजर आ रही है वहीं पर बात करें तो कहीं न कहीं यह मुवी अपने बजट को क्रॉस करते हुए बेनिफिट याने की प्रॉफिट के अंदर भी एंट्री कर चुकी है और काफी अच्छी खासी भौक